जै श्रीराधारानी सरकार की जै श्री क्रिशन भगवान की जै शिरमत भागवत महापुरान की मंदर्शी बंसी वाले महात्मा YouTube चैनल के ओड़ से हम आप सभी भक्तों का हारदेक बिनंदन करते हैं आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं शिरमत भागवत महापुरान के दस्वे सिकंद के अड़तालिस्वे अधाय के अगले भाग की परमपावन कथा इस अधाय का नाम है उद्धव गोपी स्नमवाद बोल श्री राधा कृष्ण भगवाने की जै बोल श्रीमत भागवत श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्नन करते हुए राजा प्रिक्षित से कहने लगे हैं कि हे राजन उद्धव के ऐसे ग्यान भरे उपदेश सुनकर श्री राधारानी ने उद्धव जी से कहा है कि हे उद्धव इन रतन आभूशनों की जिससे शोबा होती ह वह मेरा अनमोल रतन कहा है तुम यह आभूशन उसी को जाकर लुटा देना मैं तो केवल उन कनहिया जी के दर्शन ही प्राप्त करना चाती हूँ दूसरी सकी कहने लगी है कि हे उद्धो यह कहां का न्याय है कि वे हमें तो योग साधना का उपदेश करते हैं और स्वेम मत वे हमें भोग विलास करती हैं तुम हमें केवल है बता दो कि उनकी उस अतरंग सभा में कभी हमारी चर्चा भी होती है या नहीं होती ये सुनकर एक अन्यसकी कहने लगी है कि हम लोग तो दिन रात उनके ध्यान में मगन रहती हैं तथा उनके ही गुनगान करती हैं और वे योग विराग की पाती लिखकर हमारे हिर्दे की दभी दबाई अगनी को और अधिक प्रजवलित कर रहे हैं। ये उद्धव जो सदेव गुन रूपी लिलाएं दिखाते रहे हम उन्हें निर्गुन किस परकार मान सकती हैं। वे अगम अगोचर कैसे हो गए हमारे जिन प्रानों में क्रान प्यारे शिक्रिशन जी बस से हुए हैं वे तुम्हारी सीख क्या सुनेंगे तब एक गोपी इस परकार कहने लगी है। आली उधों से कुछ कहनी की क्या जरूरत है। इनकी बाते सुनकर चुप रह जाना ही ठीक है। हे उधों तुम्हारे इस योग को सुनकर हमारे हिर्दे में वियोग का दुख और अधिक भड़ गया है। इसके पशात श्री राधारानी सरकार उधों जी से कहने लगी हैं कि हे उधों हमारे प्यारे श्री क्रिशन जी हम को छोड़ चाहे जहां भी रहें प्रंतु अपने हिर्दे में हम दीन अबलाओं के प्रती प्रेम बनाए रहें। हे उधों अपने उन श्याम सुन्दर से जाकर कह देना कि राधाराणी ने एक विशेश संदेश तुम्हारे लिए भेजा है। कह देना श्याम सुन्दर कि हे श्याम सुन्दर चाहे तुम कुबजा से कितना प्रेम कर लो मतुरा की किसी भी इस्त्री से तुम कितना भी प्रेम कर लो परंटु आने वाले युगों में संसार के लोग जब भी जप तप रत आधी करेंगे तो वो राधाकृष्ण नाम ही लेंगे सब राधेकृष्ण ही कहेंगे हे उध्डो कह देना श्यामसुंदर से ज जब भी संसार के लोग कभी भगवान की भक्ती करेंगे, श्याम सुन्दर की भक्ती करेंगे, सब राधारानी का नाम लेंगे, सब राधारानी के संग श्री कृष्ण का नाम लेंगे, कोई कुपजा कृष्ण नहीं कहेगा, कोई भी कृपजा कृष्ण नहीं कह सकता, क्योंक कितनी सुन्दर बात आज राधारानी जी ने कह दी है उधो जी महाराज से कि आने वाले युगों युगों में जब भी भगवान की भक्ती की चर्चा चलेगी उस समय कोई भी और कोई नाम श्रीकृषन जी के साथ नहीं लेगा केवल राधाकृषन ही कहा जाएगा राधे कृषन राधे कृषन इस नाम से संसार के लोग इस भवसागर से पार हो जाएगे श्री राधारानी सरकार ने एक ऐसा अनमोल रतन इन वचनों में दिया है इस प्रसंग में दिया है कि जो कोई इसको जीवन में अपना लेगा उसका उधार हो जाएगा राधे कृष्ण राधे कृष्ण इस नाम को समरन करके इस नाम को याद करके संसार के लोग भवसागर से पार हो सकते हैं जो भी भक्त इस कल्युग में शी राधारानी सरकार शी कृष्ण भगवान की भक्ती करेंगे केवल उनी का उधार हो सकता है संसार से प्रेम करने वालों का उधार नहीं होता भगवान से प्रेम करने वालों का ही उधार होता है यही राधारानी ने इस प्रसंग में उधो जी महराज जी से कहा है इसके पशात एक दूसरी गोपी कहने लगी है कि हे उधो हमें श्री मदन मुरारी के लोट आने की आशा थी परंतु तुमने योग का संदेश सुना कर हमारी आशाओं के सारे महल ड़ा दिये हैं हम तो सीधी साधी गां की गवारिने हैं हम योग को क्या जाने अच्छा हो कि त प्रेकूंठ धाम की आवशकता है हमें तो केवल श्री श्याम सुन्दर की दासी बने रहने की एक मात्र अभी लाशा है आज ब्रज की सभी गोपियों ने उधो जी महराज जी से कह दिया है कि हमें तो श्री श्याम सुन्दर से प्रेम हैं हम उनके प्रेम की प्यासी हैं हमे किसी मुक्ती वुक्ती की इच्छा नहीं है हमें भगवान के धाम की भी आवश्यक्ता नहीं है हम तो श्याम के चर्णों की दासी है हमें संसार की वस्तों से प्रेम नहीं हो सकता हमें किसी योग वेरागय की आवश्यक्ता नहीं है हमें तो श्री श्याम सुन्दर के दर्शन मातर की अभी लाशा है अगर हे उद्धो तुम दर्शन करवा सकते हो तो सही बात है अगर दर्शन नहीं करवा सकते उन श्याम सुन्दर का तो ये योग वापिस से ले जाओ इस योग को उनी श्याम सुंदर को सुना देना जीने किसी से प्रेम नहीं हो सकता हम तो उनके प्रेम की दीवानी है लेकिन श्याम सुंदर ने हम से प्रेम नहीं किया है तबी तो ऐसा संदेश उन्होंने हमारे लिए भेज दिया है जो की हमारे जले हुए पर नमक छिड़क इतनी कथा सुनाकर श्री शुकुदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा प्रिक्षित गोपियों के इन प्रेम भरे वचनों को सुनकर उद्धव कोई उत्तर ना दे सकने के कारण केवल शीश जुकाकर चुप चाप बैठे रहे हैं उद्धव जी के पास इन प्रशनों का कोई उत्तर है ही नहीं है गोपियों ने आज जो वचन उन से कहे हैं उद्धव जी महाराज उसको सोच सोच कर ये परिशान हो चुके हैं कि मेरा ग्यान इनके वचनों का उत्तर कैसे दे सकेगा इन्होंने प्रेम से भरे जो वचन मुझे सुनाए हैं जो सुन्दर बाते क इनको मैं क्या जवाब दूँ क्योंकि इनको भगवान से प्रेम है मेरा ग्यान इनके प्रेम के आगे बिलकुल हार मान बैठा है। प्रकार जल पर खींची गई रेखा मिट जाती है। उस प्रकार संपुर्ण संसारी व्यवार्दी स्वपन के समान मित्या है। तुम्हें उचित है कि तुम श्री हडी के चत्रभुजी सवरूप का ध्यान करो। जिससे तुम्हें श्री नरायन भगवान का दर्शन प्राप् चुरा कर किसके मुह में खाया था। तुम्हारा ये मिठ्या ग्यान हमारे किसी मतलब का नहीं है। हमें ग्यान उपदेश करते हुए स्वेम तुम्हें कुछ विवेक नहीं है। तुम कहते हो कि श्री श्याम सुंदर अजर अमर अविनाशी है। सही बात है। तुम कहते हो कि वो नीराकार हैं तो हमें बताओ कि उन्होंने जो ब्रज की रज खाई है वो ब्रज की माटी खाई है वो उन्होंने किसके मुख में डाली थी जो उन्होंने दूद दही माखन चुरा कर खाया है अगर वो नीराकार हैं तो उन्होंने किसके मुख में वो खाया था इसलिए ह हे उध्व तुम्हे कुछ विवेक ग्यान नहीं है। एक अन्य सखी ने कहा है कि हे उध्व हम तो अपने प्रान प्यारे के लिए व्याकुल हैं और तुम प्रपंच की बातें करके हमारे जले पर नमक छिड़कते हो। श्री श्याम सुंदर तो हमें इस परकार छोड़ गए ह जैसे सांप अपनी कैंचुली को उतारता है। एक अन्य सखी कहने लगी है कि हे उध्व श्याम सुंदर प्यारे ने हमें दावा नल तथा इंदर के कोप से बचा कर यहां अनेक लीलाएं दिखाई हैं। ऐसे श्री नरायन के अवतारी ने कुबजा को अपनी रानी लज्जा से हमारा सिर नीचे जुक जाता है। क्या उन्हें चेरी का चेला कहलाने में लाज नहीं आती। तब एक अन्य गोपी ने कहा है कि हे उध्व यदि श्री श्याम सुंदर को कूबड ही प्यारा हो तो हम लोग भी कूबडी बन मतुरा चली चलें। हे उध्व वह द किन कब आएगा जब श्री मुरली मनुहर यहां आकर हमारा दुख दूर करेंगे। एक सकी ने कहा है कि हे आली मुझे तो अब उनके यहां लोट कर आने की आशा ही नहीं रही क्योंकि वे वहां राज पा गए हैं। एक और गोपी कहने लगी है कि हे उध्व जब श्री ने हमको त्याग दिया तो फिर उन्होंने अपना नाम गोपीनाथ क्यों रख छोड़ा है। हे उध्व तुम उनसे जाकर कह देना कि वे अब भी उस दासी को त्याग दें क्योंकि हमसे यह छोटी बात सही नहीं जाती कि कुबडी उनकी पटरानी कहलाएं। हे उध्व कु अंदिग रहमें डलवा दिया फिर हम गोपियों को दुख दे कर दूर हो गया है। एक अन्य गोपी ने कहा कि हे उध्व में जिस दिन से गए हैं। उसी दिन से हमारा खाना पीना हंसना बोलना सब छूट गया है। हम दिन रात उन्हे के आने की रहा देखती रहती हैं। य एक अन्य गोपी कहने लगी हैं कि हे उध्व शास्त्रों के अनुसार गुरू अपने शिष्य के कान में स्वयम मंत्र फूंकता है। यदि शिरी मोहन प्यारे हमसे योग ही सदवाना चाते हैं तो उन्हें चाहिए कि ब्रज की कुझों में आकर हमें स्वयम ग्यान का उपर पिर एक अन्य सखी ने कहा है कि हे उध्व भगवान को जाकर कह देना कि हम तो सदा उनकी याद में आंसू बहाया करती हैं अब वो ग्यान हमें क्या सिखाएंगे हम तो उनके प्रेम में सदा मतवाली बनी रहती हैं एक अन्य सखी कहने लगी है कि हे उध्व जिस प्रकार ठ हग बटोही के साथ पहले तो प्रीती दिखाता है फिर मोका लगा कर उसका धन छीन कर मार डालता है उसी प्रकार शिरिश्याम सुंदर ने पहले तो प्रीती दिखा कर हमारा तनमन धन सब छीन लिया अब विरागे की छुरी मार कर हमारे प्रान लेते हैं फिर एक अन्य गोपी इस परकार कहने लगी है कि है उद्धव एक तो मनमोन प्यारे पहले से ही निश्ठुरते फिर उन्हें तुम्हारे जैसे कठोर मित्र और मिल गए जब वे ऐसा संदेशा नहीं भेजेंगे तो और क्या करेंगे तुम तो हमसे ग्यान विराग्यां की बाते करते हो लेकिन हमको ऐसा कठोर योग साधने की आवश्रक्ता ही क्या है जो तुम ये कहते हो कि सब जीवों में उन्हें का परकाश रहता है तब तो तुम भी क्रिशन हो ही गए तुम भी क्रिशन के समान गोवर्धन परवत को अपनी उंगली पर उठा कर एक बार दिखा दो फिर हम मान कि श्रीक्रिशन सब में समाय हुए हैं तुम भी अगर श्रीक्रिशन हो तो तुम भी वही लिलाएं करके हमें एक बार दिखा दो हे उद्व हम इस बात को भली भांती जानती हैं कि उन जैसा कोई अन्य नहीं हो सकता यदि तुम से हो सके तो हमारे चित चोर को यहां ले जहां से लाए हो वहीं वापिस ले जाओ ये सब योग वेराग वे अपनी कुबजा रानी को सिखाएं जिस परकार अंधे मनुष्य को शीशा देखने से कोई लाब नहीं होता उसी परकार हमें भी योग सिखाने से कोई लाब नहीं हो सकता दूसरी गोपी कहने लगी है कि ह पहले तुम ब्रजबालाओं की दशा देखो फिर उन्हें अपना ग्यान सिखाना दूबता हुआ मनुष्य पानी के फैन को पकड़ कर नहीं बच सकता उसी प्रकार तुम्हारे ग्यान के उपदेश से हमें कोई मार्ग नहीं मिलेगा। एक अन्य गोपी कहने लगी है कि हे उद्व तुम जिस योग की गठरी को अपने सिर पर रखकर इतनी दूर चल कर आए हो उस ग्यान की गठरी को काशी जी में ले जाओ वहां के लोगों को मुक्ती पाने की बड़ी अभिलाशा रहती है ये उद्व मन तो एक ही है मैं हमारा मन शिरी मुडली मनोर के साथ चला गया है अब हम योग साधना के लिए दूसरा हिर्दे कहां से ले कर आए हम तो तुम्हें भी शिरी शाम सुंदर का भक्त ही समझती थी प्रंतु तुम्हारी बातों से मालुम होता है कि तुम्हें उनसे प्रीती अथ्वा भक्ती कुछ नहीं हैं कमल की नाल के द्वारा हाथी को बांधने का यतन कर रहे हो हमारी प्रीती को तुम्हारा उपडेश भांध नहीं सकता है शिरी शाम सुंदर जी के साथ रास लीला करते समय छे महीने की रात हमें एक पल के समान प्रतीत हुई थी अब उनके वियोग का प्रतेक शन एक हम मर गई होती तो इस परकार शिर्मत भागवत महापुरान के दस्वे सकंद के उधव गोपी समवाद के इस परसंग की कथा का यहीं पर विश्राम होता है अगले भाग में इसी कथा का आप अगला भाग सुन पाएंगे तो मंदर शिबंसी वाले महात्मा यृट चैनल के और से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सब का हार दे के धन्यवाद भगवान शिर्मत भागवत महापुरान की अनंत क्रिपा सदा आप सब पर आपके परिवार पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जैश्री राधारानी सरकार की जैश्री कृष्ण भगवान की अगवत महापुरान की जैश्री शुकृदेव जी महराज की जैश्री राधे जैश्री राधे जैश्री राधे जैश्री राधे शाम